दोस्तों, मैं apvishwakarma स्वागत करता हूं अपना यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, अपने इस यूट्यूब मंच पर हम sales, marketing and motivational video upload करते हैं ताकि आपकी ज़िंदगी में कुछ वैल्यू ऐड हो सके। दोस्तों, खासकर हम इस वीडियो में शेयर करेंगे कि अगर आप कोई PCD Pharma को रन करते हैं तो उसके पांच ज़बरदस्त फ़ायदे क्या हैं, माने वेरी Big Benefits, और साथ में भी बताएंगे उसके पांच सबसे बड़े नुकसान क्या है, उसके सबसे बड़े लॉसेस क्या हैं, उसकी सबसे बड़े हानि क्या है। PCD प्रोपेगेंडा कम डिस्ट्रीब्यूशन, जिसको लोग पीडी पीडी भी कहते हैं, लेकिन एक्चुअली होता है या PCD होता है। तो इसके ज़बरदस्त पांच बेनिफिट बताएंगे, Big Benefit, बड़े फ़ायदे, और इसके पांच ज़बरदस्त नुकसान ही बताएंगे। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और इसका फ़ायदा उठाइए। और दोस्तों, जो लोग PCD रन करते हैं वो भली भांति जानते हैं PCD के बारे में, तो उसके बारे में बहुत ज़्यादा डेप्थ हम नहीं बताएंगे। इतना ही मान के चलिए कि PCD वो चीज़ होता है कि मान लीजिए कोई बहुत बड़ी कंपनी अगर है, मान लिया कोई सिटी में बहुत बड़ी कंपनी अगर है या सब चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग करती है और उसका अपना ऑल ओवर इंडिया में नेटवर्क नहीं है, तो किसी किसी को फ्रेंचाइजी करके दे देती है, किस एरिया वाइज लोकेट कर देती है, एक एरिया वाइज एग्रीमेंट कर देती है, लोग वहाँ उसके अनुसार उसके जो भी पीपुल है काम करते हैं अकॉर्डिंग टू एग्रीमेंट। तो PCD के सबसे बड़े पांच फ़ायदे क्या हैं और उसके पांच सबसे बड़े नुकसान क्या हैं, इसमें हम one is to one discuss करते हैं। तो सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि PCD में कि आप एक लो investment से काम शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास बीस हज़ार रुपया है, पच्चीस हज़ार रुपया है, आपके पास फिफ्टी थाउजेंड है, तो आप twenty thousand, twenty five thousand, fifty thousand भी अगर आपके पास है तो एक मतलब प्रोडक्ट का रेंज लेकर के आप काम को शुरू कर सकते हैं। जबकि अगर आप सोचिए कि हम अपना काम शुरू करें, थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग में जाए, तो उस तरह के केस में आपको देखिएगा तो आपको टोटल कम से कम बीस लाख रुपए के आसपास की ज़रूरत पड़ेगी एक स्मूथ रूप से रन करने के लिए। तो जहाँ यहाँ फिफ्टी थाउजेंड से या उससे भी कम में आप शुरू कर सकते हैं, वहाँ उसका बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट लगता है उसको अपना मैन्युफैक्चरिंग में या थर्ड पार्टी में। ये सबसे बड़े फ़ायदे हैं। अब इसका नुकसान क्या है? नुकसान ये है दोस्तों कि यहाँ पे क्या होता है कि आपका अपना कोई ब्रांड नहीं होता है। तो ब्रांड नहीं होता है तो क्या होता है कि जब किसी भी कंपनी का कोई मार्केट में अगर ज़्यादा, मान लिया आप पाँच साल काम किए, दस साल काम किए, एक समय आता है कि मान लिया आपके एरिया में चार लाख पाँच लाख का सेल हो गया, पर मंथ चार लाख पाँच लाख का सेकेंडरी होने लगा और पर मंथ उतना जा रहा है, तो उस समय कंपनी को एक मतलब नज़र में एक इंटेंशन ख़राब भी हो सकता है। तो कंपनी चाहती है कि क्यों नहीं इसको हम PCD से हटा करके अपना फुल फ्लेज्ड यहाँ पर मार्केटिंग अपना स्टार्ट कर दें। ये बहुत बड़ा थ्रेट है, बहुत बड़ा खतरा है कि आपका जो PCD का एग्रीमेंट है कभी भी ख़त्म हो सकता है, कभी भी वो बंद हो सकता है। ये बहुत बड़ा लॉस है दोस्तों।
जब आपका 10 साल 5 साल मेहनत करते हैं, हो सकता है कि वहाँ बर्बाद हो जाए, क्योंकि आपका कोई ब्रांड अपना नहीं होता है, वो कंपनी का ब्रांड नेम होता है, सब कुछ कंपनी का होता है, उसको सिर्फ एक माध्यम होते हैं प्रमोट करने के लिए, रन करने के लिए। तो सबसे बड़ा नुकसान ये है। दूसरा, area की बात करें हम, area माने आपका जो टेरिटोरी की बात करें तो आप PCD का एक है कि आप कोई पर्टिकुलर area में कोई डिस्ट्रिक्ट ले सकते हैं, एक डिस्ट्रिक्ट, दो डिस्ट्रिक्ट, आप वहाँ पे, कहने का मतलब ये है कि आप काम शुरू कर सकते हैं, एग्रीमेंट के अनुसार आपको प्रोडक्ट मिलेगा और उस area में फिर किसी को प्रोडक्ट नहीं दिया जाएगा, जो कंपनी का एग्रीमेंट होता है। हालांकि बीच बीच में कोई किसी को माने गलती वे में दे भी देते हैं, लेकिन नियम ऐसा नहीं है। आपको जो area एलोकेट हो गया है, जो टेरिटोरी मिल गया है, वहाँ पे दूसरा PCD को नहीं देना चाहिए, या खासकर देते भी नहीं है शायद। तो ये सबसे बड़ी बात है कि आपका एक दो डिस्ट्रिक्ट जितना area में लिए हैं, एक एग्रीमेंट बन जाता है, वहाँ पे काम करते हैं। और सबसे बड़ा इसका नुकसान ये है कि आप कंपनी को जो scale up करना चाहते हैं, अगर एक्सपेंशन करना चाहते हैं, अपने मन से अगर बढ़ाना चाहते हैं, मान लीजिए आज आप दो डिस्ट्रिक्ट में कर रहे हैं, कल आप हो सकता है कि दस डिस्ट्रिक्ट में करना चाहें, तो यहाँ आपकी नहीं चलेगी। अगर कंपनी के पास वो area खाली होगा तो देगी, नहीं होगा तो नहीं देगी। आपसे अगर बात बनेगी तो देगी, नहीं देगी तो कंपनी की मर्जी, नहीं देगी एग्रीमेंट। तो आप अपने मन से scale up नहीं कर सकते हैं दोस्तों, अपने मन से एक्सपेंशन नहीं कर सकते हैं, विस्तार नहीं कर सकते हैं, वहाँ पे आपको बाइंडिंग आ जाता है दोस्तों। तीसरी होती है rate का खेला। rate मतलब rate क्या होता है कि rate गेम जो होता है वहाँ पे आपका कंपनी का एक आपकी फ़ायदे क्या होते हैं कि आपको तो कम investment में सब प्रोडक्ट चला आता है, उसका rate रहता है और उसका सब कुछ रहता है, एमआरपी वगैरह सब कंपनी का फिक्स रहता है, कोई वहाँ आप चेंज नहीं कर सकते हैं, कोई अपना कुछ नहीं कर सकते हैं उसमें। आप कंपनी का एमआरपी रहता है, कंपनी का एक नेट rate रहता है जिस पे आपको कंपनी देती है। तो इसके सबसे बड़े ये हो गया कि नेट rate रहती है, उसका एमआरपी रहता है, सब रहता है। लेकिन नुकसान क्या होता है? नुकसान ये होता है कि कंपनी के अनुसार आपको इसलिए चलना बाइंडिंग हो जाता है। सपोज कीजिए कि आपने कोई area को मतलब पाँच साल दस साल काम करके उसमें दो लाख तीन लाख का अगर सेल कर लेते हैं और कंपनी कहती कि नहीं इसका नेट rate जो है आज मतलब 200 से बढ़ के अगर 250 हो गया या 300 हो गया, वहाँ आपका मजबूरी हो जाता है, कंपल्सन हो जाता है कि उस ब्रांड को आप छोड़ नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे PCD कंपनियाँ कुछ मनमानी करना शुरू कर देती है ताकि आप परेशान होकर के इस तरह से तंग होकर के कंपनी को छोड़ दे और कंपनी वहाँ अपना फुल फ्लेज अपना काम करे। ऐसा होता है, उसके अनुसार आपको चलना पड़ेगा, ये आपकी मजबूरी हो जाएगी। तो rate बार बार वेरी करते रहता है, rate बार बार चेंज होते रहता है। ये बात, ये मजबूरी है, ये हानि है, ये नुकसान है, Big Losses है दोस्तों।
और चौथी बात यह है कि PCD का फ़ायदा ये है कि आप छोटे से area को कवर कर सकते हैं, काम कर सकते हैं और सब कुछ कर सकते हैं। माने ये तो ठीक है, एक ज़िला दो ज़िला आप ले सकते हैं, तीन ज़िला ले सकते हैं, जितना area में आप कैपेबल हैं आप ले सकते हैं एग्रीमेंट के अनुसार। इसका लेकिन लॉस ये है कि आप ऑल ओवर इंडिया नेटवर्क नहीं बना सकते हैं, या पैन इंडिया नहीं कर सकते हैं, या ऑल ओवर इंडिया कोई स्टेट में आप नहीं कर सकते हैं, कोई पैन महाराष्ट्र या पैन बिहार, मतलब उस तरह का आप काम नहीं कर सकते हैं दोस्तों। मतलब यह है कि अगर आप एक्सपेंसर करना चाहें, scale up करना चाहें, वहाँ आपका हाथ बंध जाते हैं, वहाँ आप कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ सारी कुछ कंपनी की मर्जी चलती है और उसी के अनुसार अकॉर्डिंगली आपको करना पड़ेगा। तो ये सबसे बड़ा नुकसान है दोस्तों। फ़ायदा ये है कि आप कोई भी area में शुरू कर सकते हैं कम investment से, लेकिन नुकसान है कि उसको आप एक्सपेंशन नहीं कर सकते हैं, उसको आप बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं करा सकते हैं, बहुत ज़्यादा scale up नहीं कर सकते हैं। This is the big loss. तो आप पूरे स्टेट में नहीं कर सकते हैं या पूरा पैन इंडिया नहीं कर सकते हैं, this is the big loss. तो आप मान के चलिए कि आपका फ्यूचर यहाँ पे सोचना पड़ेगा आपको क्या करना है। और पांचवा फ़ायदा ये है, सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको जो है, जो PCD कंपनी में आपको बहुत ज़्यादा कोई paperwork, कोई डॉक्यूमेंटेशन, ये सब कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। मतलब वहाँ आपको बहुत ईजी है, बहुत कन्वीनियंट है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरी तरफ क्या है, लॉसेस क्या है? लॉस ये है दोस्तों कि आपका कुछ अपने नाम से रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, आपके नाम से ब्रांड नहीं होता है। आप ब्रांड बिल्ड करते हैं, वो कंपनी के लिए बिल्ड करते हैं, आप अपने लिए नहीं बिल्ड करते हैं। वो ब्रांड आपके दिन, आपके हाथ में कितने दिन रहेगा, कब तक रहेगा, आपको कोई पता नहीं है, इसकी कोई सर्टेनिटी नहीं है। कब तक कंपनी आपके फेवर में है, कब तक आपका एग्रीमेंट सलामत है, कब से आपका ट्यूनिंग बनेगा, कब संबंध खराब हो जाएंगे, कब संबंध विच्छेद हो जाएंगे। वहाँ आपके हाथ से जो भी आपका 10 साल, 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल का जो भी मेहनत है, वो सारा का सारा बर्बाद हो सकता है दोस्तों। क्योंकि एक बार अगर उस area में दूसरे वो कंपनी अगर दे दी PCD फ्रेंचाइजी, तो आपका सब कुछ बर्बाद हो जाएगा, आप कुछ नहीं कर सकते हैं, आपका एग्रीमेंट वहाँ पे पीरियड ख़त्म हो जा हो जाएगा या बंद हो जाएगा आपका। तो ये पांच बहुत बड़े बिग माने बेनिफिट्स और Big Losses के बारे में बताएं। तो आप you can decide कि आपके लिए क्या अच्छा है, क्या बेटर है, क्या भला है। तो PCD रन करना, इसकी हम पांच अच्छाई बता दिए, बेनिफिट भी बता दिए, सबसे बड़े बेनिफिट, और पांच लॉसेज भी बता दिए। तो you can better decide what you have to do. दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी हम नया वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, उसका आप बेनिफिट उठा सकें। तो thanks for watching this video, bye bye.